Hello student, welcome to EaseMyStudy. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे से होंगे। आज के क्लास में क्या पढ़ेंगे हम? Integrations of some particular functions. तो चलिए शुरू करते हैं और पढ़ते हैं सिर्फ और सिर्फ दस फार्मूला। आज के क्लास में I am I am going to give you only ten formulas. अब बोलो कभी हिंदी कभी इंग्लिश, बिकॉज पढ़ाना चाहता हूँ पूरी तरह से इंग्लिश में, लेकिन हमें हिंदुस्तान में देखना पड़ेगा, बहुत सारे बच्चों को हिंदी में ही समझ में आता है, इसलिए मैं मिक्स्ड मोड कोशिश करता हूँ यूज़ करने की, ताकि दोनों का काम चल जाए। अगर आप सिर्फ इंग्लिश में लेक्चर लेना चाहते हैं तो कमेंट में लिखिएगा, और अगर सिर्फ हिंदी और या मिक्स यही ठीक है बढ़िया है तो भी लिखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो दोस्तों वीडियो ये पूरा देखिएगा, क्योंकि आज की क्लास में हम एक महत्वपूर्ण माइलस्टोन की घोषणा करने जा रहे हैं इसी वीडियो में, वीडियो के लास्ट में। तो वो जरूर सुनिएगा, क्योंकि वीडियो पूरा देखिएगा और लास्ट में जो मैं अनाउंस करने जा रहा हूं बहुत ही सरप्राइजिंग है और आपके काम की है, और वो माइलस्टोन होगा मेरे अपने व्यक्तिगत पर्सनल इस कैरियर में, जो मैं अभी इस मुहिम को लेके आगे चला हूं कि मुझे बच्चों की पढ़ाई को करना है आसान EaseMyStudy में। और आने वाले टाइम में आप अपने आप से बोलेंगे कि कोई तो है जो मेरे पढ़ाई को कर रहा है आसान या कर सकता है आसान। हेडिंग करते हैं आज की क्लास का, integrals of some particular function. Integrals of some particular function. Board का मैंने कलर चेंज कर दिया है आज। अगर आपको पुराना कलर ही अच्छा अच्छा लग रहा है तो मुझे बताइएगा, अगर कोई सजेशन कमेंट हो तो, बिकॉज अल्टीमेटली जो भी कर रहा हूँ यहाँ आपके लिए कर रहा हूँ। Integrals of some particular function बहुत ही इंपॉर्टेंट है आज का ये लेक्चर। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसमें वीवीए है, इसमें से क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। तो टोटल टेन टाइप्स हम पढ़ेंगे इसमें, टेन टाइप्स एक एक करके बताता हूँ। शुरू के कुछ फार्मूला दूंगा, फिर उसको डिराइव भी करेंगे। दस के दस टाइप एक एक करके समझते हैं। पहला टाइप क्या कहता है, ये ऐसा इंटीग्रेशन है जिसमें आप, ये पहला है हमारा integration dx by x square minus a square. अगर इस टाइप का अगर आपको अगर आपको इस टाइप का dx by x square minus a square आता है तो इसको इंटीग्रेशन करेंगे, कैसे करेंगे ये भी बताऊंगा। One by two a log of mod, यहां से लिख देते हैं मॉड x माइनस ए बट्टे में x प्लस ए, ये a है और प्लस का c। ऐसा ही क्यों आता है ये भी बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि इसका प्रूफ करके दिखाऊंगा x minus a by x plus a। दूसरा क्या है वो बता देता हूं। तो ये था x square minus a square. अब किसी बच्चे के दिमाग में ये चल रहा होगा कि सर अगर मान लीजिए a square minus x square होगा तो उसको कैसे लिखेंगे, तो उसको लिखेंगे integration of d x by a square minus x square, then what it will be. तो इसका भी इलाज है मेरे पास। इसका इलाज क्या है कि one by two a log उल्टा हो जाता है इसका x plus a by x minus a plus c। करना क्या है कि यहां पर a minus a square minus x square है तो ऊपर में a प्लस एक्स आता है। याद रखने के लिए बोल रहा हूं, प्रूफ भी कर लेते हैं, इसको प्रूफ कराऊंगा, डोंट वरी अबाउट दिस. तीसरा क्या कहता है इसमें, ए स्क्वायर अभी ये दोनों हो गया, फिर रूट का भी आएगा और ए प्लस एक्स स्क्वायर का भी आएगा। तो इंटीग्रेशन ऑफ अगर मान लीजिए डी एक्स बाय या तो x square plus a square हो या a square plus x square हो, दोनों एक ही बात है, है two plus three, three plus two एक ही बात है, माइनस तो नहीं है उसमें जो अंतर पड़ेगा। तो यहां पर हो जाता है अगर हमने x plus one by a tan inverse x by a, तो इसको लिखते हैं one by a tan inverse x by a plus c, ये हो जाता है। अब हम देखते हैं चौथा इसमें, तो ये प्लस वाला हो गया। अब आपको स्क्वायर रूट वाला जानने की कोशिश होगी तो वो भी बता देता हूं, वो लॉग में चला जाता है, वो भी dx by under root x square minus a square, ये स्पेशल टाइप्स के हैं और इसको प्रूफ दिखाऊंगा थोड़ी देर में, पहले फार्मूला ले लो और लिख लो इसको। Under root x square minus a square होगा तो क्या लिखेंगे इसको, ये हो जाता है log mod of x plus under root x square minus a square plus c। तो ये चार फार्मूले हो गए, दस मैंने बोला था शुरू में, तो चलिए अगला भी बता देता हूं। ये चार हमने दे दिया आपको। पांचवा क्या है, अभी पांचवा जो है, जैसे हमने under root x square minus a square लिखा तो a square minus x square भी यहां पर लिखने की जरूरत है। तो a square minus x square under root का करेंगे तो वो sine inverse x by a होता है, sine inverse x by a होता है, तो वो भी लिख देता हूं, पांचवा था ये।
dx by under root, जैसे इसे मैंने पहले लिखा तो x square minus a square था, और अगर हमने a square minus x square लिखा तो ये हो जाता है वन बाई ए, क्योंकि जो भी कोफिशिएंट है वो हमेशा डिवाइड होता है, लेकिन यहाँ पर कुछ और है, a square minus x square है, तो ये डायरेक्टली हो जाएगा sine inverse x by a plus c. Okay, अब आपके मन में लग रहा हो कि सर जैसे उसमें प्लस वाला था तो इसमें भी प्लस वाला बताओ, this is a square plus x square, so now it will be, यहाँ पर प्लस में है या, या इसको ऐसे भी लिखो, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों का सेम आएगा। So d x by x square plus a square then what will be, तो बोथ का दोनों का एक ही लिख रहा हूँ, ये फिर लॉग में जाता है जो मैंने पीछे बताया था, ये वाला अंडर रूट, ये x square minus a square बताया था, तो लॉग एक्स एक्स प्लस, तो यहाँ पर सब प्लस में हो जाता है, ये हो जाएगा log under root x plus under root a square plus x square plus c. So this will be the answer of the six type. इसके अलावा भी कुछ टाइप्स हैं जो जनरल टाइप है, उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं जो मैं आगे आपको बताने जा रहा हूँ। इसका प्रूफ भी दिखाऊंगा थोड़ी देर में। पहले सातवां टाइप पढ़ लेते हैं। सातवां टाइप देखो क्या कह रहा है कि अगर मान लीजिए ऐसा आ जाए dx by a x square plus b x plus c, अगर इस टाइप का है, इस टाइप का मतलब यहां पर dx बाय क्वाड्रेटिक है, dx बाय क्या है, क्वाड्रेटिक है। तो अगर dx बाय क्वाड्रेटिक है तो मुझे बताओ ये हमारा क्या है, क्वाड्रेटिक है। तो उस केस में क्या करते हैं, इस क्वाड्रेटिक को आपको पता होगा, हम इसको स्क्वायर के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। यहाँ a कॉमन ले लेंगे, x square plus b by a, into x plus c, ऐसा हो जाएगा। और इसको सुटेबल आइडेंटिटी के फॉर्म में, मतलब जो हमने छह पढ़े हैं उनमें से किसी एक फॉर्म में कन्वर्ट कर लेना है, ठीक है। तो ज्यादातर केस में ये कन्वर्ट हो जाता है वन बाई कुछ ऐसा आ जाएगा dx कुछ t square plus k square, कुछ इस फॉर्म में, या माइनस भी हो सकता है, इसके फॉर्म में आपको कन्वर्ट कर लेना है। हम क्वेश्चंस करा के दिखाएंगे आपको अलग से, तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि ये क्या है। लेकिन ये अपने आप में एक अलग टाइप है। ये, ये मैंने आपको बता दिया कि this is a one different another type, a complete different है। When the dx upon some, uh, Quadratic uh, functions are given, then what to do? You have to convert in the this form. How to convert, I will tell you later. I will do some examples, we'll we'll learn it. Don't worry about this कि मुझे क्या होगा, कैसे करेंगे and all that. So next is the problem 8. अब देखो 7 तक तो मैंने करा दिया है, अब हम 8 देख लेते हैं वो क्या कहता है। अगर मान लीजिए ये ही स्क्वायर रूट, अगर यही स्क्वायर रूट अगर मान लीजिए आ, आ, यही जो क्वाड्रेटिक है वो स्क्वायर रूट के अंदर आ जाए तो a x square plus b x plus c ऐसा आ जाए। So again you will use the same method, same method as of seven, as of seven. मतलब हम यहां पर भी क्या करेंगे, इसको कन्वर्ट करेंगे some t square plus k square plus minus इसके फॉर्म में ए कॉमन लेके, बाय ए कॉमन लेके ऐसे x square plus b by a into x plus c, यहाँ पर इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर जैसा कुछ कर देंगे, अपने आप ये कन्वर्ट हो जाएगा फाइनली। ठीक है, तो मैं बता दूंगा, बहुत सारे लोगों ने ये जानते भी होंगे पहले से, जिन्होंने क्वाड्रेटिक फार्मूला याद करिए, क्वाड्रेटिक फार्मूला का जो डेरिवेशन है जिसमें हमें आता था ना डी is equal to कुछ minus b plus minus under root b square minus four a c by two a, ये जो फार्मूला आया था वो वही चीजें यहाँ पर है। ठीक है, making perfect square, so that will use it. अब हम 9 देख लेते हैं, इसमें एक और कैटेगरी आपको सामना करने को मिलेगा, ये है कि linear upon quadratic, p x plus q divided by a x square plus b. ठीक है, दिखा देता हूं। देखिए अब एक और टर्म आता है इसमें, पी एक्स प्लस क्यू कुछ ऐसा डाल देते हैं और यहां पर a x square plus b x plus c ऐसा आ जाए and d x, you have to integrate this function. तो इसको हम कहते हैं linear upon quadratic type. Any linear function में भी there no issue, quadratic type ये इस टाइप का है, याद रखना दोस्तों। टाइप से पता चलता है कि अच्छा इसका शकल तो कहीं देखेला लगता है मेरे को, या of course you might have seen that somewhere, but I haven't seen yet. So what I have to do, px plus q divided by x square plus bx plus c, this is the linear upon quadratic type. So I will say that for solving this type of questions, I have to apply a method. So what is that, sir? Linear px plus q, this is the linear, I will tell linear px plus q is equal to a times d by dx into quadratic. What is this quadratic here? Ax square plus bx plus c, and then some constant. So what is about, sir? What is about a p, q, a, B, C, sir? So P and Q are the constant, and as well as A, B, C are some real constants.
So देखो two x plus three, for example p x plus q का example two x plus three, two x minus three, two x minus one by two like that, two x plus root three like that. So here क्या सीखा हमने कि अगर लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक होगा तो linear is equal to a plus, या ऐसा लिखो, या कुछ किताबों में इस सी को जगह बी भी लिख देते हैं, ठीक है। तो linear is equal to a times d by d x into quadratic plus b, हम ऐसा लिखते हैं। इसको लीनियर बोलना is equal to a times d by d x into quadratic plus b, दो बार इसलिए बोला था कि आपको याद हो जाए, पूरा सुनना। अब हम देखेंगे इसमें आपको टेंथ क्या है। अभी इसमें क्या होता है कि कई बार linear upon root under quadratic हो जाए तो क्या होगा। हम्म, टेंथ क्वेश्चन देखिए, अगर ऐसा हो जाए तो कैसा हो जाए देख लेते हैं। P x plus q under root a x square plus b x plus c. And what we have seen here, if you closely observe, this is linear upon square root under quadratic. ये जो क्वाड्रेटिक टर्म है वो वास्तव में स्क्वायर रूट के अंदर है। Then in such situation, what to do, sir? How to solve that? You have to use the same method as in the 10th. Use the same method as in 9. 9 में जो मेथड है वही यूज करो and you have to convert into the suitable form up to up to 9. Then you will be able to solve it. So these are the total 10. These are some total 10 forms. What are those? पहला हमने सीखा dx by x square minus a square, 1 by 2a log x minus a x plus a. Then dx by a square पहले x square बाद में. Then in such situation 1 by 2a log x plus a divided by x minus a plus c. C plus c will be always the answer. Don't remember because it is in different integrals. And integration of dx by x square plus a square, this is tan inverse x by a and 1 by a हमने यहाँ पर इसका कांस्टेंट लिया हुआ है। अंडरस्टूड? तो ये तीन थे। इसके बाद हमारा चौथा क्या है वो देख लेते हैं। Fourth, dx by x square minus square under root में जी log x plus under root x square minus a square plus c. Yes or no? The fifth question, dx by under root a square minus x square again sin inverse x by a g. Very simple, sir. Question six, dx upon under root a square plus x square और dx by x square plus a square वो तो लिखना तुम्हें सेम होना है log x plus under root a square plus x square. Understood? Now dx by x square ax square plus bx plus c. Now d ax square plus bx plus c is the quadratic. Only quadratic you have to convert into the making the perfect square measure. Making as a perfect square, मतलब you have to convert into a square plus b square type and then you apply the formula G. Okay, next.
D x upon under root quadratic, under root quadratic जब तुम्हें दिख रहा तुम्हें असा लिखणार, कसा लिखणार कसा। तो यहां पर हम लिखेंगे d square plus minus k square and then question number 9 is linear upon quadratic. So what will I write? So linear is equal to a times d by dx into quadratic plus b. Linear is equal to, देखो वर्ड जो बोल रहा हूँ वही सुनना, पूरा वीडियो देखना तो सब याद हो जाएगा अपने यहाँ पर, और मैथमेटिक्स हो जाएगा तुम्हारा आसान है जी। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। Px plus q divided by under root x square, ax square plus bx plus c into dx is the same as in question number 9. तो अब हम इस पे क्वेश्चंस करेंगे ढेर सारा अगले क्लास में। अभी मैं इसमें कुछ का प्रूफ दिखा देता हूं जो पहले 6 मैंने फार्मूला दिया है। अगर आपने बारीकी से देखा होगा तो 7 8 9 का मैंने कोई फार्मूला ना दिया जी, सिर्फ मेथड्स बताए हैं। उसमें क्वेश्चन लगाएंगे और पहले 6 फार्मूला ही सुपर हिट है, वही लगा के हम क्वेश्चन कर सकते हैं। तो चलिए हम पहला फार्मूला देखते हैं उसको प्रूफ करके कि क्या सच में वो आया कैसे था, क्योंकि याद रखना कई बार मुश्किल होता है, लेकिन अगर मेथड सीख लोगे तो जरूर करके आओगे जी। पहला क्वेश्चन दिखाता हूं तुम्हें। पहला क्वेश्चन क्या था इधर, d x by x square minus y square कैसे आया जी, ठीक है। तो ये एक प्रूफ करके दिखाता हूं नेक्स्ट पेज पे प्रूफ तुम्हें मैं प्रमाण दे रहा हूं, क्या दे रहे हो मुझे, प्रमाण दे रहे हो। D x by x square minus a square जी। उन्होंने बोला मेरे को कि d x by x square minus a square क्या होगा जी। मैंने कहा थांबा तुम्ही, मी बघतो एकदा कसं करणार। अभी उन्होंने क्या बोला कि डी एक्स बाई इंटीग्रेशन छोड़ दो, पहले इसको लिखो ना चाहिए, ये क्या है, one upon under root x square minus a square, इसको मैं लिख सकता जी एक्स माइनस ए और एक्स प्लस ए जी, ऐसा लिखते कि नहीं लिखते, बिल्कुल लिखते सर। अब हम उसको ऊपर में भी देखा जाए तो यहां लिख सकते हैं x plus a minus x minus a, अगर ऐसा लिख दूंगा तो ए एक्स तो एक्स तो कैंसिल हो जाएगा और ए प्लस ये देखो a plus a two a हो जाएगा। तो मैं अगर इस टू ए से इसको डिवाइड कर दूं तो मेरा काम हो जाएगा, यानी ऊपर में क्या बच रहा है, एक्स एक्स कैंसिल हो रहा है, a plus a two a हो रहा है, तो क्यों ना मैं टू ए से कैंसिल कर दूं तो इसे कोई के सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये बात आपको क्लियर हो गई। अब हम क्या करेंगे कि मतलब ये जो टर्म है इसको ये लिखेंगे तो वन बाई टू तो ये इंटीग्रेशन आई है, तो वन बाई टू ए तो कांस्टेंट होगा तो वो बाहर आ जाएगा और आपके इंटीग्रेशन में अब ये बचेगा x plus a. अब इसको हम अलग अलग भी कर सकते हैं, divided by x minus a into x plus a minus x minus a divided by x minus a x plus a और इस पूरे का dx। यहां से कुछ कैंसिल होगा, ये और ये कैंसिल हो जाएगा, ये और ये कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा जी, one by two a integration of bracket में वन बाई एक्स माइनस। यहां पर देखिए यही चीज आ गया है। अब हम इसको अलग अलग कर लेंगे, वन बाई टू ए ऐसे ही रहेगा और इसको जब हम इंटीग्रेट करेंगे तो one upon x minus a का क्या हो जाएगा, लॉग एक्स माइनस ए, और इसका क्या हो जाएगा लॉग एक्स प्लस ए, और इसको कर देंगे क्लोज और प्लस सी तो आखिरी में लगा ही लेंगे। तो वन बाई टू ए हो जाएगा log a minus log b, क्या हो जाएगा लॉग एक्स माइनस ए बटे में एक्स प्लस ए, और यही तो आपका प्रूफ था, hence proved. So by this way we can convert. ये मैंने पहला प्रूफ दिखाया आपको, प्रूफ ऑफ वन। इसी तरह से प्रूफ ऑफ टू देख लीजिए। देखिए प्रूफ ऑफ टू क्या कहते हैं इसमें, दूसरा था क्या पहले वो तो रिकॉल कर लें। A square minus x square था, इसको हम कैसे लिखेंगे, तो ये भी आपसे हो जाएगा, क्यों ना हो जाए, क्योंकि यहां पर मैं सिर्फ इतना ही बताऊंगा, इसी से आपका हो जाएगा। One upon a square minus x square into d x. तो क्या करना है, पहले मुझे इसको रहने देते हैं। सो यहां पर लिखेंगे a square minus x square को क्या कर सकते हैं, one upon a minus x into a plus x. इसको और क्या लिख सकते हैं, ऊपर में हम इसको क्रिएट करना चाहते हैं तो ये हो जाएगा a minus x plus a plus x, ऐसा लिख देंगे, divided by a minus x into a plus x, ऐसा ही होगा। देखो ऊपर में एक्स एक्स कैंसिल हो रहा है, a plus a two a हो रहा है, वन बाई टू ए से फिर से इसको डिवाइड कर देंगे। यहाँ अगर हमने फिर से इसको डिवाइड किया इससे और ऊपर वाले इस ए प्लस एक्स को डिवाइड करेंगे इस दोनों से, तो क्या बचेगा, ये बचेगा one upon a plus x plus one upon a minus x, ये बच जाएगा, और into one by two a. तो मतलब ये वाला टर्म जो इंटीग्रेंड है वो वास्तव में इस तरह से हो जाएगा अलग अलग, और जब हम इसमें इंटीग्रेशन चढ़ा देंगे इसके ऊपर तो ये हो जाएगा वन बाई टू ए, और डायरेक्टली लिख रहा हूं मैं integration of one by a plus x into d x minus integration of one by x minus a minus x into d x. अब अगर हम इसको इंटीग्रेट करेंगे तो वन बाई टू ए इसका क्या हो जाएगा log a plus x, mod में लिख लेना, और माइनस, देखो x यहां पर निगेटिव है तो ये इसको प्लस कर देगा और ये हो जाएगा log ना, ए माइनस एक्स है ना, है ना, ये प्लस का साइन है, सॉरी ये प्लस का साइन है, तो हाँ यहाँ प्लस ही था ना, ये, ये प्लस है, तो ए माइनस एक्स इसको निगेटिव कर देगा, तो ये वाला जो बीच वाला प्लस है वो वास्तव में निगेटिव हो जाएगा और यह बचेगा ए माइनस एक्स। ठीक है, तो ये हो जाएगा one by two a into क्या हो जाएगा लॉग ए प्लस एक्स बट्टे में ए माइनस एक्स और प्लस क्या हो जाएगा c। So this is your answer. तो इस तरह से ये उल्टा होता है। ए माइनस एक्स में देखो मैंने थोड़ा एम्फेसाइज किया था, ये जो हमारा टर्म है ये यहाँ पर जब हम ए माइनस एक्स लेते हैं तो ऊपर में ये प्लस वाला आता है क्योंकि यहाँ एक माइनस आ गया था, जबकि इसे पहले वाले केस में हमने देखा था कि यहाँ x minus ए है तो हमारा जो फॉर्मूला है उसमें x minus ए ही है। तो ये बात ध्यान रखना, जब a minus x है तो ऊपर में प्लस और नीचे माइनस, फॉर्मूला सेम ही हो जाता है। A plus x है तो a plus x, a minus x, और यहाँ अगर x minus ए है तो यहाँ भी x minus a, x plus a। ये मैं याद रखने में आसानी के लिए बोल रहा हूँ। तो इसी तरह से जो भी प्रूफ है आप कर पाओगे। अब हम प्रूफ ऑफ थर्ड देख लेते हैं चलते चलते। देखो फॉर्मूला क्या था हमारा थर्ड, वो दिखा देता हूं। तीसरा था कि d x by a square x square plus a square, ये तो अपने आप हो जाएगा। D x by a square plus x square. देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, तो यहाँ a square plus x square है तो यहाँ सब्स्टिट्यूशन करना पड़ेगा। We have to put let let क्या माने x is equal to a sec square theta, ये होता है ना formula, sec square theta minus tan square theta is equal to one. तो यहाँ से हम लिखते हैं sec square theta is equal to one plus tan square theta. तो यहाँ पर x is equal to, अगर मैंने मान लिया कि a tan theta, क्या मान लेंगे a tan theta, तो इससे क्या हो जाएगा dx की वैल्यू क्या हो जाएगी, a tan theta का क्या होता है sec square theta, a constant है, sec square theta into d theta. तो अब जो हमारा इंटीग्रेशन है जो हमें बोला गया यही हमारा i है। So now it will be I is equal to directly लिख देंगे dx के जगह a sec square theta into d theta, ये dx के जगह, और नीचे में क्या हो जाएगा a square और a square plus tan square theta. तो यहां से a square common ले लेंगे तो क्या बचेगा one plus tan square theta. Why you see ना, a square plus x square है दोस्त, तो a square plus a square tan square theta होगा कि नहीं होगा। यहां से a common ले लोगे, ए स्क्वायर कॉमन ले लोगे तो बचेगा one plus tan square theta, वही तो लिखा है। और one plus tan square theta क्या होता है सेक स्क्वायर थीटा। तो यहाँ अगले स्टेप में लिख लेना फिर से, यानी यहाँ से देखो ये one plus tan square theta क्या हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा। अब मैं बता रहा हूँ इसको कैंसिल कर सकते हो, ये sec square theta sec square theta cancel हो जाएगा, ए और वन बाई स्क्वायर में क्या बचेगा, ए बचेगा, तो यहाँ लिख देंगे one by a into tan theta. A से ये तो कैंसिल हो गया ना, ये sec square theta sec square theta गया, तो वन बाई ए बचा और फिर डी थीटा बचा, तो वन बाई ए इंटू क्या बचा, थीटा बचा प्लस सी बचा। So what you have put it here, x is equal to, हमें x के फॉर्म में पाले क्योंकि हमारा जो इंटीग्रेंड था that is in the form of x, so here theta will be, देखो यहाँ से अगर हम टेन थीटा लिखते तो x बाई ए होता, तो थीटा हमारा tan inverse x by a हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं one by a, this will be equal to one by a into tan inverse x by a plus c. यही मैंने फार्मूला दिया था। क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लीजिए आप लोग, यहाँ पर d x by x square plus a square one by a tan inverse x by a. इसी तरह से आप बोलोगे चौथा को क्या करेंगे, तो यहाँ भी हमें सब्स्टिट्यूशन करना पड़ेगा। सब्स्टिट्यूशन क्या करें, तो यहाँ पर जो सब्स्टिट्यूशन करेंगे फोर्थ के लिए, यहाँ पर वो लिखेंगे x is equal to a sec theta, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज में ले जाना है। x is equal to कुछ ए सेक थीटा मान लोगे। भाई आपको कैसे पता, क्योंकि we have to convert into the proper trigonometric function, trigonometric identities. So if I take it a sec theta then it become a square sec square theta, a common ले लेंगे, sec minus tan theta हो जाता है, उससे आपका आंसर आ जाएगा। अंडरस्टूड? तो ये हमारा पांचवा का था। और छठा में क्या सब्स्टिट्यूशन करेंगे वो बता देता हूँ। छठा क्या है हमारा, x square plus a square है, तो यहाँ पर भी substitution x equal to a tan theta कर देना। किधर गया मेरा छठा, इधर है। तो यहाँ पर क्या सब्स्टिट्यूशन करेंगे, आ, इस वाले केस में सिक्स में x is equal to a tan theta, क्योंकि प्लस में है ना, जब प्लस में होगा तो ए टेन थीटा, यहाँ ए स्क्वायर है इसलिए ए टेन थीटा, यहाँ टू ए स्क्वायर होता तो टू टेन थीटा होगा, जो हम आगे देखेंगे। अब आता है कि इसमें हम क्या सब्स्टिट्यूशन करें, तो आपको पता है कि sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है, ठीक है। तो sine square theta one minus cos square theta होगा। तो इस केस में अगर हम x equal to a sine theta मान लेते हैं तो कुछ हमारा काम हो सकता है। क्या ए कॉस थीटा मान के होगा क्या हमारा काम, तो ये मुझे बताना अगले क्लास में दोस्तों। कोई भी बंदा अगर कहता है कि ए कॉस थीटा के साथ हो सकता है, मुझे तो लगता है हो सकता है, आप ट्राई करके देखना। मैंने अभी बोला x equal to a sine theta मानना है। हम, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर x equal to a cos theta मानते तो can this problem will be solve, so I hope so you will tell it. या तो ये माने या ए कॉस थीटा मानेंगे तो क्या दिक्कत है, क्या इस मान को सॉल्व कर सकते हो, तो कर सकते हो तो कमेंट में लिख देना हाँ सर मेरा हो गया, नहीं होता है तो मुझसे पूछ लेना, मैं करके दिखा दूंगा। ओके, तो see you in the next class guys. अगर ये अच्छा लगा मेरा वीडियो तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। चलिए अब वो समय आ गया है कि जहां पर हम करने वाले हैं अनाउंसमेंट, और वो अनाउंसमेंट क्या है कि अगले क्लास में हम शुरू करने जा रहे हैं class 12th के फिजिक्स। यस, सही सुना आपने, हम शुरू करेंगे फिजिक्स।
तो पढ़ेंगे फिजिक्स और देखेंगे कैसे फिजिक्स जो है होता है हनुमान चालीसा। चलते फिरते पूरा हिंदुस्तान पढ़ेगा आप फिजिक्स, और आप कहेंगे कि ये फिजिक्स फिजिक्स क्या है, इससे आसान तो कोई सब्जेक्ट ही नहीं है। जहां मैंने एक तरफ मैथमेटिक्स डाल के आपको मजबूती दे रहा हूं, उसी दूसरी तरफ हम फिजिक्स पढ़ा के भी आपको तैयार करेंगे। तो सी यू गाइस, अगला क्लास बहुत इंटरेस्टिंग है जिसमें हम आपको देने वाले हैं फिजिक्स, और पहला चैप्टर में पढ़ेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इलेक्ट्रॉन प्लस स्टैटिक्स, ठीक है, जहां हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में, इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में, क्यों कैसे सब जानने वाले हैं। तो see you in the next class, अपना ख्याल रखिए, थैंक यू।